Hello mommies and daddies, welcome back to my channel only mom knows. दोस्तों आज इस वीडियो में हम आपके साथ हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो आपके साथ शेयर करने वाले हैं dry fruitpowder की रेसिपी, जो काफ़ी पेरेंट्स के कमेंट आ रहे थे कि मैम प्लीज़ हमारे साथ जल्द से जल्द dry fruitpowder की रेसिपी शेयर करिए। तो आज ये वीडियो हम आपके लिए लाए हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि अगर आप first time dryfruitpowder बना रहे हो तो आपके लिए बेसिक टिप्स जो है वो फॉलो करना बहुत ज़रूरी है, जिससे आपका dry fruitpowder बिल्कुल परफेक्ट बने एंड बच्चों को आप किस किस तरीक़ों से दे सकते हो एंड कितने मंथ तक उसको आप स्टोर कर सकते हो, कितने टाइम तक उसको स्टोर कर सकते हो, उस सारी चीज़ों के बारे में बेसिक बेसिक डिटेल्स आपके साथ शेयर करने वाले हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि हम dry fruitpowder बनाने के लिए हम क्या-क्या चीज़ें लेने वाले हैं, क्योंकि ये dry fruitpowder आपके बच्चे के वेट गेन में भी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगा। तो चलिए सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। हाफ कप बादाम, हाफ कप काजू, हाफ कप अखरोट, हाफ कप पिस्ता, हाफ कप मखाना एंड हाफ कप पीनट। ये छः इंग्रेडिएंट्स आपको लेने हैं जिसका हम dry fruitpowder बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको एक हैवी कढ़ाई लेनी होगी, जो एक बार कस के गर्म हो जाएगी तो बार बार आपको उसको रीहीट नहीं करना पड़ेगा। तो कस के जब वो अच्छी खासी गर्म हो जाए तब आपने सबसे पहले बादाम लेना है, उसको फ्राई करना है। आप मीडियम पे या लो पे ही फ्राई करें, हाई पे करेंगे तो बहुत जल्दी वो ऊपर से जल सकता है। तो मैं आपको यहाँ पे स्पीड अप करके दिखाऊंगी क्योंकि फ्राई करना सबको पता है एंड जैसे काजू बहुत जल्दी फ्राई हो जाता है इसलिए हम सब एक साथ नहीं अलग-अलग फ्राई करेंगे। हमने काजू भी फ्राई कर लिया, थोड़ा ही काजू को फ्राई करिएगा। उसके बाद आपको वॉलनट फ्राई करना है। उसके बाद हम वॉलनट के बाद फ्राई कर लेंगे मखाने। आप जैसे भी चाहो ये करके अलग-अलग आपको सबको फ्राई कर लेना है। मखाना सारे ड्राई फ्रूट्स आपको बिना घी के फ्राई करने हैं, सूखे सूखे ड्राई, ड्राई रोस्ट करना है। पीनट्स फ्राई करना है एंड देन पिस्ता फ्राई करना है। पिस्ता को भी अच्छे से क्रंची हो जाने दीजिए। उसके बाद सारे एक एक, अ, जो हमने छः चीज़ ली हैं सबको अलग-अलग करके पीस लीजिए। बादाम पीस लिए हमने, एकदम बारीक करके पीसना है, ज़्यादा नहीं चलाना है, उसको थोड़ा सा चला करके देखोगे तो अब तुरंत पाउडर बन जाएगा उसका, क्योंकि वो ड्राई रोस्ट हो चुका है। फिर आपने पीनट ले लिया, पीनट का पाउडर बनाना है। उसके बाद आप देखो कि एक एक करके आपको सबके पाउडर्स बनाने हैं। मखाना है, मखाना थोड़ा ज़्यादा चला लीजिएगा क्योंकि ज़्यादा चलाने से उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी, उसमें कोई ऑयल नहीं है एज सच। तो आप मखाना को बनाइए एंड सबको एक एक करके मिक्स करते जाइए एक ही बाउल में। फिर पिस्ता को लेना है, पिस्ता को भी आप अच्छे से ग्राइंड कर दीजिए। फिर आप ये सारे इंग्रेडिएंट्स आप एक बाउल में लेकर के डाल के अच्छे से उसको मिक्स करिए। मिक्स करने के बाद आपका ये जो dry fruitpowder है बिल्कुल रेडी है। आपको इसमें कुछ नहीं करना। मैंने यहाँ थोड़ा सा केसर डाला है, केसर के काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं तो मैं ज़रा सा केसर डाला है। आप वो डा-, डालना चाहो तो डालो, नहीं तो वो ऑप्शनल है। ये देखिए अब आपका dry fruitpowder बिल्कुल अच्छे से तैयार हो चुका है। तो चलिए अब कुछ बेसिक टिप्स के बारे में बात कर लेते हैं जिनका आपको ध्यान रखना है ये dry fruitpowder बनाते वक्त। दोस्तों सबसे पहली चीज़ आपको ये ध्यान रखना है कि आपने जो भी ड्राई फ्रूट्स लेने हैं आपको उसको एक हैवी बॉटम पैन में ही आपको उसको रोस्ट करना है। हल्के पैन में अवॉइड करिएगा क्योंकि ड्राई फ्रूट्स बहुत जल्दी जल भी सकते हैं, बहुत जल्दी रोस्ट हो जाएंगे, जो अंदर तक अच्छे से क्रिस्पी नहीं होंगे तो वो अच्छे से पिसेंगे नहीं एंड देन बच्चों को दरदरा अच्छा नहीं लगता है। चाहे आप मिल्क में डालो, चाहे अगर छोटा बच्चा है तो पॉरिज में भी दोगे तो उसके मुंह में आएगा। तो आप जितना बारीक पीसोगे तो उतना बेनिफिट रहेगा।
तो आपको एक अच्छी खासी हैवी बॉटम वाली पैन लेना है या कढ़ाई ले सकते हो आप। दूसरी चीज़ आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि आपको हर एक ड्राई फ्रूट अलग ही रोस्ट करें तो बेटर रहेगा, क्योंकि काजू जैसे है वो बहुत जल्दी रोस्ट हो जाता है पर बादाम थोड़ा सा टाइम लेता है। तो अगर आप एक साथ सारे ड्राई फ्रूट्स को कर लोगे तो वो अच्छे से फ्राई सारे नहीं होंगे, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट आप अलग अलग कर लो तो वो जल्दी हो जाते हैं, अच्छे से रोस्ट होता है। इसके बाद दोस्तों थर्ड टिप है कि बादाम को बहुत ज़्यादा ग्राइंड नहीं करना है, आप उसको फाइव टू सिक्स सेकेंड के लिए ही चलाएं, थोड़ा करके फिर चेक करिए कि वो अच्छे से पाउडर बन गया है। तो उसको बहुत ज़्यादा कंटिन्यूस चलाओगे तो वो पूरा एक पेस्ट टाइप का बन जाएगा जो बिल्कुल आप बच्चे को नहीं दे पाओगे किसी भी चीज़ में मिला करके। तो उसको अवॉइड करने के लिए ड्राई रोस्ट करने के बाद उसको फाइव टू सिक्स सेकेंड फटाफट चला के तुरंत बंद करिएगा। देखेंगे कि आप एक से दो बारी में ही उसका पूरा पाउडर बन जाता है। इसके बाद दोस्तों फोर्थ टिप आपको ध्यान रखनी है कि पीनट्स जो आप ले रहे हो वो एक साल से अगर छोटा बच्चा है उसके लिए अगर आप ये dry fruit powder की recipe ले देख रहे हो तो उसको आपको पीनट्स नहीं देना है एक साल से पहले। अगर आपका बच्चा एक साल से बड़ा है तो आप पीनट्स को इंक्लूड कर सकते हो। बाकी इसमें जितने भी ड्राई फ्रूट्स पड़े हैं, चाहे वो बादाम हो, पिस्ता हो या काजू है, वॉलनट है, वो सब आप एक साल से पहले बच्चों को दे सकते हो, वो काफ़ी बेनिफिट्स ही देंगे। इसके बाद दोस्तों ये तो थी चीज़ें जिनका आपको ध्यान रखना है। एंड हाँ, आप इसको स्टोर कैसे कर सकते हो, तो आपको उसको एयर टाइट कंटेनर में लेना है। एयर टाइट कंटेनर में लेकर के आपको उसको रेफ्रिजरेटर में रखना है, फ्रिज में रखना है, जैसे क्योंकि अब समर का टाइम आ रहा है, गर्मियों का टाइम है, तो आप इसे बाहर ना रख करके फ्रिज में रखें। एंड जब भी आप बच्चों के लिए कुछ भी बना रहे हो, चाहे आप बच्चों के लिए पॉरिज बना रहे हो, चाहे चीला बना रहे हो, मीठा चीला बना रहे हो, आपको जिसमें भी लगे जो बच्चा शौक से खाता है उसमें आप ये dry fruit powder थोड़ा सा डाल करके दीजिए, बच्चा बहुत आराम से खा लेगा। ऐसा कुछ नहीं है कि आपको मिल्क में ही देना है। मिल्क में अगर बच्चा पी रहा है तो वेल एंड गुड। कुछ बच्चों को होता है कि बिल्कुल प्लेन चाहिए, कुछ भी ज़रा सा मुंह में नहीं आना चाहिए। हो सकता है आपके dry fruit powder इतना अच्छे से अगर आप नहीं पीस पाओ तो ज़रा सा मुंह में आएगा तो बच्चा दूध भी पीना छोड़ देगा अगर उसका मन हट गया। तो आप अगर बच्चा पी लेता है देन वेल एंड गुड, आप उसको मिल्क में ही दे सकते हो, नहीं तो आप किसी चीज़ में बना करके भी बच्चों को दे सकते हो। इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि ये ड्राई फ्रूट्स ही हमने क्यों लिए हैं, और भी ड्राई फ्रूट्स हैं दोस्तों, डेफिनेटली आप ले सकते हो, आपका जो मन करे आप ले सकते हो। इसमें आप वाटरमेलन सीड्स डाल सकते हो, बहुत सी चीज़ें आप डाल सकते हो। पर ये जो ड्राई फ्रूट्स हैं ये एक one of the best dry fruits हैं बच्चों के लिए, क्योंकि बादाम बादाम तो हम सब बचपन से सुनते आ रहे हैं कि बच्चों के लिए दिमाग के लिए काफ़ी अच्छा है। बादाम में फाइबर, विटामिन्स, मिनरल्स काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में है, तो बादाम बेस्ट है। बाकी हमने बादाम बच्चों को कैसे देना, अगर आप सिर्फ अलग से बादाम बच्चों को सिर्फ देना चाहते हो तो उस पर हमने एक सेपरेट वीडियो की है, वो भी जाके देख सकते हो। इसके अलावा दोस्तों इसमें काजू है जो बच्चों के लिए हेल्दी फैट है, बच्चों का जो वेट गेन नहीं होता है तो काजू से बच्चों का वेट गेन काफ़ी जल्दी हो जाता है। इसके बाद दोस्तों थर्ड चीज़ इसमें पड़ी है पिस्ता, जिसमें काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में फाइबर है। इसके अलावा मखाना, मखाना बहुत अच्छा है, हाई सोर्स ऑफ कैल्शियम है, जिस पे हमने एक सेपरेट वीडियो की है कि अगर मखाना भी आपको सिर्फ बच्चों को देना है तो मखाना कैसे तो जिससे बच्चे का वेट गेन काफ़ी अच्छे से हो सकता है उनकी डेली डाइट में, तो वो भी जा कर के आप वीडियो देख सकते हो। अगर आप बच्चों की डाइट में मखाने की खीर या मखाना किस फॉर्म में बच्चों को दे वो जानना चाहते हो तो आप वो वीडियो देख सकते हो।
एंड walnut बच्चों के दिमाग की ग्रोथ के लिए, ओवरऑल डेवलपमेंट के लिए काफ़ी अच्छा होता है, बच्चों का दिमाग शार्प करने में काफ़ी हेल्प करता है। और पीनट, मूंगफली जिसे हम कहते हैं, जो हम जनरली सोचते हैं कि ये ड्राई फ्रूट नहीं है, बट ये एक्चुअल में बहुत अच्छा ड्राई फ्रूट है दोस्तों। पीनट में आप एक तरीके से कह सकते हो सबसे ज़्यादा क्वांटिटी में, हाई क्वांटिटी में प्रोटीन होता है, जो बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। पीनट आप इसमें भी दे सकते हो, बच्चों को पीनट बटर किसी किसी फॉर्म में दे सकते हो। तो ये चीज़ें हैं जो बच्चे की ग्रोथ में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती हैं। तो डेफिनेटली इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और आपकी रेसिपी कैसी बनी और हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपने कुछ और चीज़ ट्राई करी है डालने की और बच्चों को काफ़ी पसंद आए तो वो भी हमारे साथ शेयर कर सकते हो आप। इसके अलावा दोस्तों ये रेसिपी जो है ड्राई फ्रूट की, ये पर्टिकुलरली समर्स के लिए है। आप इसमें चाहो तो डेफिनेटली केसर अवॉइड कर सकते हो, आपको नहीं डालना है तो। बट आप ठंड के लिए हम आपके साथ दूसरी रेसिपी शेयर करेंगे जो ठंड में, क्योंकि कुछ कुछ पेरेंट्स हैं जो ठंड में हल्दी हो गई या आप बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं, सॉल्ट का पाउडर, जिंजर पाउडर जो होता है वो सब डाल के भी हम बनाएंगे, बट वो ठंड के टाइम बनाएंगे। तो अभी के लिए समर्स के लिए ये ड्राई फ्रूट recipe परफेक्ट है। आप ट्राई करिए अपने बच्चे के लिए एंड आपको कोई भी क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो, हम उसका रिप्लाई जल्द से जल्द करेंगे। Thank you so much for watching this video.